क्या आपके साथ कभी ऐसा हुआ है कि आपके घर पे बहुत सारे गेस्ट गेस्ट आने वाले हों और आपके पास कोई सब्ज़ी ही ना हो फ्रिज में? कोई भी सब्ज़ी ना हो, बस टमाटर और प्याज और मिर्ची को छोड़ के तो क्या करेंगे आप लोग? एक समझदार गृहिणी वही है जो इस कंडीशन में भी बहुत ही टेस्टी और वैरायटी ऑफ़ व्यंजन बनाकर अपने मेहमानों को खिलाए। तो आज मैं आपके साथ वही समझदार गृहिणी वाला रेसिपी शेयर करने वाली हूँ कि अगर आपके घर पे कोई सब्ज़ी भी नहीं है तो भी आप कैसे पूरा का पूरा थाली प्रिपेयर कर सकते हो। Hey guys, welcome back to the channel. बहुत बहुत स्वागत है आपका नए रेसिपी में। तो मेरे पास भी ऐसा ही हुआ, मेहमान आने वाले थे और मेरे पास कोई सब्ज़ी नहीं थी, तो मेरे पास ना बस दूध पड़ा हुआ था दो लीटर। तो मैंने क्या किया, डेढ़ लीटर दूध में विनेगर डालकर उसको फाड़ लिया, फाड़ कर छान कर अच्छे से वॉश करके एक साइड में रख दिया। अच्छे से इसको किसी हैवी वेट से अच्छे से छान के इसको साफ़ पानी से धो के दो तीन बार, और इसको क्या करेंगे, निचोड़ कर अच्छे से इसको हैवी वेट से किसी से ढक कर साइड में कर देंगे। सबसे फर्स्ट यही करेंगे जिससे कि जब तक हम लोग और प्रिपरेशंस करें तब तक पनीर रेडी हो जाए। तो ये देख रहे हैं हम, हमारे पास प्याज, लहसुन, हरी मिर्ची और टमाटर और लाल मिर्ची और थोड़े से ड्राई फ्रूट्स, काजू और बादाम ले लिया है मैंने। तो सबसे पहले क्या करेंगे, प्याज को हल्का पिंक होने तक फ्राई करेंगे, उसमें लहसुन की कलियां डाल देंगे, मिर्ची डाल देंगे, एक लाल मिर्ची, मेरे पास दो ही मिर्ची थी तो मैंने एक लाल मिर्ची भी डाल दी इसलिए सूखी वाली, और ये कुछ काजू और बादाम डाल दिए जिससे कुछ तो ग्रेवी बने, कुछ तो ग्रेवी में रिचनेस आए, तो उसकी वजह से। और फिर मैंने लास्ट में टमाटर डालकर थोड़ा सा नमक डालकर इसको अच्छे से पका लिया। इधर वो पक रहा है, इधर मैं क्योंकि फटाफट बनाना था तब तक मैं, मैं सूखे मसाले देखिए जो लिस्ट में लिखा हुआ है वही है, पनीर मसाला, लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा हींग, इन सबको इकट्ठा मिलाकर रख लिया। तब तक मैं देखिए ये थोड़ा सा टमाटर जैसे ही सॉफ्ट हो जाएगा इसको ढक के रखेंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट में आराम से सॉफ्ट हो जाएगा, उसके बाद इसको हटा देंगे और एक थाली में करके रख देंगे ठंडा होने के लिए। नारियल दूसरी तरफ मैंने ड्राई फ्रूट्स को पतला पतला कट कर लिया है, नारियल को चिप्स काटने वाले से ऐसे स्लाइस कर लिया है। और कढ़ाई में तो एक चम्मच घी डालेंगे और उसमें थोड़ा सा सेवइयाँ डालकर भून लेंगे अच्छे से। आधा हो जाएगा, आधा लाल हो जाएगा जब हल्का ब्राउन रहेगा तो फिर उसमें ड्राई फ्रूट्स डालकर साथ में ड्राई फ्रूट्स को भी भून लेंगे। तो इससे हमको ड्राई फ्रूट्स को और सेवइयाँ दोनों को अलग अलग से भूनने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसको अच्छे से रेड होने तक, ब्राउन होने तक भून लेंगे, गोल्डन ब्राउन होने तक। उसके बाद इसमें मैंने आधा लीटर के आसपास दूध डाल दिया है। थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे कि थोड़ा अच्छे से कुक हो जाए, बाद में तो पानी सूख जाएगा। तो अच्छे से इसमें दूध डाल देंगे। मैंने ऑलमोस्ट आधा से एक लीटर और आधा लीटर के बीच में था, एक लीटर से कम था, आधा लीटर से ज़्यादा, इतना दूध डाल देंगे और इसको बना लेंगे। फ्रेंड्स, कभी आपके साथ भी ऐसा हुआ है क्या कि आपके घर पे भी गेस्ट आए हों और आपके पास कोई सब्जी ना हो और रात भी हो रही हो, तो आप लोगों ने कैसे किया है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मैंने क्या किया, जो मैंने अभी मिक्सचर को पीस पका के ठंडा किया था उसको पीस लिया है, उसका पेस्ट बना लिया है अच्छे से।
अभी कढ़ाई में तेल लेंगे और कुछ खड़े मसाले डालकर इसमें तड़का लगाएँगे और जो मसाला हम लोगों ने बनाया था उसको डाल के अच्छे से भूनेंगे इसको, खूब अच्छे से भूनेंगे जब तक कि कट सारे जो मसाले हैं वो तेल, जो मसाले से तेल अलग ना हो जाए, तब तक हम इसको बहुत अच्छे से भूनेंगे। अभी इसमें सब मैंने सूखे मसाले डाल दिए हैं। इसको फिर से अभी भूनेंगे भूनेंगे। एक तरफ मेरा सेवैयाँ हो रहा है, उसमें लास्ट में क्या करेंगे, हाँ, चीनी डालेंगे सेवैयाँ के अंदर लास्ट में। अभी मेरा सेवैयाँ उधर हो ही रहा है दूसरी साइड में। तो ये मसाले को मैंने अच्छे से पका लिया है। इधर जो मेरा पनीर था वो भी बनकर रेडी हो गया है। पनीर को क्यूब्स में कट कर लेंगे और ये देखिए बहुत ही अच्छा सा पनीर बनकर रेडी हो जाएगा घर पर होममेड पनीर। तो ये ना बाहर वाले पनीर से इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। और ये देखिए कितने अच्छे से बने हैं और कितने सॉफ्ट हैं। तो बाहर का पनीर खाने से अच्छा है कि हम लोग घर पर ही बना लें। और ये देखिए मेरी ग्रेवी भी बनकर रेडी हो गई है। इसमें थोड़ा पानी डालकर हल्का सा थोड़ा पानी डालेंगे और ग्रेवी को पका लेंगे अच्छे से। उसके बाद थोड़े मखाने डाल देंगे क्योंकि कुछ और था नहीं ना मिलाने के लिए, मटर वगैरह भी नहीं था, नहीं तो थोड़ा सा ग्रेवी हैवी हो जाता है। तो थोड़ा मखाने डाल लिए और मैंने ये पनीर डाल दिया। तो ये बहुत ही टेस्टी सी सब्ज़ी में हमारी बनकर तैयार हो गई। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार और जब ये उबल जाएगा इसमें कसूरी मेथी कसूरी मेथी ज़्यादा डालूँगी मैं क्योंकि मेरे पास धनिया की पत्ती थी ही नहीं। और इधर देखिए हमारा सेवैयाँ भी बनकर तैयार है, जिसमें लास्ट में चीनी डालकर गैस बंद करके मैंने साइड में निकाल दिया। तो कसूरी मेथी मैं ज़्यादा डालूँगी क्योंकि मेरे पास धनिया पत्ती भी <laughs> नहीं थी। मैं बोली ना कुछ नहीं था तो सच में कुछ भी नहीं था घर पे, और इतना जुगाड़ू खाना बनकर तैयार हुआ था और बहुत ही लजीज बनकर तैयार हुआ था। तो ये देखिए बनकर तैयार हो गया है हमारा अच्छा सा पनीर की सब्ज़ी। पर डेकोरेशन भी तो बनती है ना भाई, सामान नहीं हुआ तो क्या हुआ, डेकोरेशन से ही हम खुश कर देंगे अपने गेस्ट लोगों को। तो ये मैंने इसके ऊपर थोड़ा पनीर का भी ऐसे रेस्टोरेंट स्टाइल में कर दिया है। और अभी मैं ना आटा गूँथ लूँगी, मैं पूड़ियाँ नहीं बनाऊँगी, पराठे बनाऊँगी क्योंकि पूड़ियाँ थोड़ा रात के टाइम में ज़्यादा हैवी हो जाता है ऐसे। तो अभी नमक और अजवाइन डाल लिया है आटे में, थोड़ा सा घी डाल लिया है। उसके बाद इसमें अच्छे से गूँथ लेंगे इसको, बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट डो लगाएँगे, जैसे रोटी का लगाते पराठे का भी सेम ही डो लगाएँगे। तो मैंने डो लगाकर तैयार कर लिया है अच्छे से। इसको पाँच सात मिनट के लिए ढक देंगे, तब तक देखते हैं हम लोग आगे में क्या करते हैं। तो मैं ना अभी नेक्स्ट क्या करूँगी, मैं इसको ढक देंगे हम लोग। और अभी एक पतीले में मैंने गर्म पानी, क्योंकि जल्दी जल्दी खाना बनाना था तो इसलिए मैंने गर्म पानी ही डाल दिया है पतीले में अलग से। अभी क्या करेंगे, इसमें सारे गर्म मसाले डालेंगे और थोड़ा सा घी डाल देंगे उबलने के लिए। पानी उबल गया है, अभी चावल मैंने धो के छान के रखा हुआ था, उसको भी मैं क्या करूँगी इसमें डाल दूँगी और उबलने दूँगी। जैसे चावल नॉर्मली बनता है इसको बाद में छानेंगे। तो ज़्यादा पानी रहेगा, चावल कम रहेगा, जब एकदम उबल जाएगा तो उसके बाद इसको हम छान देंगे। तो चावल देखिए हमारा रेडी हो गया है। और अभी चलते हैं पराठा बनाने की तरफ। इसको गोल गोल बेल लेंगे रोटी को। मैं ट्रायंगुलर पराठा बनाने वाली हूँ आज, तो इसको बेल लेंगे ऐसे और इसमें तेल लगाकर आप लोग प्रोसेस देखते जाइएगा। कौन कौन किसको किसको ट्रायंगुलर पराठा अपने स्कूल टाइम का याद है, जब मम्मा आप लोगों को ट्रायंगुलर पराठा बनाकर रोज़ देती थी। मेरी तो दादी बनाकर देती थी हम लोगों को ऐसे तिकोना पराठा, ज़्यादातर मेरी दादी बनाकर देती थी। मम्मी मेरी प्याज का पराठा ज़्यादा बना कर दिया करती थी, क्योंकि वो हम लोगों को बहुत पसंद भी था, तो मम्मी प्याज व्याज का, पनीर का, आलू का पराठा ज़्यादा देती थी। दादी मेरी तिकोना पराठा देती थी। हम लोग छोटे टाइम में थोड़ा दादी के साथ भी रहे हैं, तो उस टाइम पे। अभी देखिए इसको दोनों तरफ से अलट पलट के अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेंक लेंगे। बहुत ज़्यादा तेल मैं नहीं यूज़ करूँगी, क्योंकि ओवरऑल तेल इस तरह से यूज़ किया हुआ अनहेल्दी ही होता है। तो अच्छे से इसको अलट पलट कर दबा दबा कर सब तरफ से सेंक लेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी है बताइएगा ज़रूर, और वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा, और लाइक तो करेंगे ही आप लोग, वो तो मुझे पता है। तो <clears throat> अभी क्या करेंगे, देखिए पराठे हमारे रेडी हो चुके हैं और ये देखिए कितने अच्छे से गोल्डन ब्राउन पराठा रेडी हुआ। अभी चलते हैं प्लेटिंग की तरफ। तो सबसे पहले मैंने चावलों को रख लिया है, चावल को आ, प्लेट कर लेंगे अच्छे से। थोड़ा डिज़ाइनर बनाया है भाई, महंगा दिखना दिखना तो चाहिए ना कि हाँ बहुत टाइम दे के बनाया है, वो तो अंदर की असलियत तो आप ही को पता है। तो अभी मैं सब्जी भी को भी सर्व कर लूँगी यहाँ पे अच्छे से। और ये देखिए कितनी अच्छी सब्ज़ी बनकर तैयार हुई, बहुत ही टेस्टी थी। और ये सेवइयाँ का तो मतलब जवाब ही नहीं, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुई थी। तो इन दोनों को मैं सर्व कर लूँगी अच्छे से और थोड़ा सा सलाद रख दूँगी और इसके साथ में परांठे रखूँगी मैं, जो कि बहुत ही टेस्टी दिख रहे थे। और ये थाली देखिए कितनी सुंदर लग रही है, आपको यकीन नहीं होगा कि आपके घर पे कुछ भी नहीं था, कोई सब्ज़ी नहीं थी, उसके बाद भी आप लोगों ने ये। और ये हरी हरी धनिया की चटनी मेरे पास ऑलरेडी थी रखी हुई, तो मैंने उसको सर्व कर दिया। और गेस्ट लोग खाकर एकदम खुश हो गए कि इतने एफर्ट्स लगाकर आपने हमारे लिए इतनी रात को खाना बनाया है। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा, अपने व्यूज़ बताइएगा कि कैसी लगी आपको वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।